नमस्कार, मैं Vinay Kumar, Study4Goals में आप सबों का स्वागत है। आज हम बात करेंगे आँखिक गीत पुस्तक के बारे में, जिसके लेखक श्रीनिवास पानुरी जी हैं और इसके आए हुए लेसन हम सुनल ही शूनयेक डाक, यानी हम सुने हैं कहाँ से, कोई हमें कहीं से पुकार रहा है, अनंत का यानी किसी दूरभाष टाइप का होता है, वही शूनयेक डाक। तो श्रीनिवास पानुरी जी के द्वारा इसमें लिखा गया है कुछ। आप देखेंगे कि हम लोग के सिलेबस में पद्य भाग यानी कविता भाग तीन पुस्तक चार पुस्तक को शामिल है, जिसमें दामोदर कोरांय, आँखें गीत, खोरठा काटे पैदे खंडी और एक मौनी फूल को शामिल किया गया है। खोरठा भाषा की कंप्लीट कोर्स की तैयारी के लिए Study4Goals ऐप को आप इंस्टॉल करें। Complete video lecture, complete PDF notes, topic wise sectional and previous paper का लाभ उठाएं। पुस्तक आँखिक गीत का हम चर्चा करेंगे तो बताते चलें आपको कि इस पुस्तक के लिखवैया यानी लेखक श्रीनिवास पानुरी जी हैं, जिनका जन्म 25 दिसंबर 1920 को, जबकि उनका मृत्यु 1986 में हो गया था 7 अक्टूबर को। जन्म स्थान इनका बरवाअड्डा धनबाद है और शालिग्राम पानुरी पिताजी, जबकि दुखनी देवी इनकी माताजी हैं। इनके द्वारा रचित कुछ पुस्तक इस प्रकार से है: बाल किरण, दिव्य ज्योति, तितकी, रामकथामृत, चाबी काठी और उद्भासल किरण। राम बाल किरण इनका प्रथम रचित रचना है। पानुरी जी के द्वारा लिखा गया इस पुस्तक में टोटल 71 कविताओं को शामिल किया गया है। बात करते हैं इनको भीष्म पितामह के नाम से विश्वनाथ दसौंधी राज पुकारते थे, जबकि वाल्मीकि का उपाधि इनको पंडित रामदयाल पांडे का दिया हुआ है। वहीं खोरठा टैगोर वाल्मीकि शास्त्री के द्वारा इनको दिया गया है। हम बात करेंगे हम सुनल ही शूनयेक डाक, यानी हम सुने हैं हमको कोई पुकार रहा है, आवाज़ लगा रहा है। डाक यानी आवाज़ लगाना होता है, पुकारना होता है। हम सुनल ही शूनयेक डाक बोलता है, हम सुनल ही शूनयेक डाक केहू हमरा डाके। बोलता है हम सुने हैं, हमें कोई आवाज़ सुनाई दिया है, हमें कोई बुला रहा है, डाके यानी आवाज़ लगा रहा है। और ना रहबो घरे कुम्हार चाका चाके। बोलता अब नहीं रहेंगे हम घर में, कुम्हार के चाक के जैसा एक ही जगह घूमते हुए। कौन बिरहनी का आकुलवानी अंतर विकल करे। बोलता है कोई बिरहनी का व्याकुलवानी हमारे अंतर में, हमारे अंतरात्मा में घर बना ले रहा है, हमको परेशान कर रहा है, हम तो जरूर जाएंगे भाई। हम देखी ही सुंदर देशे, बोलता है हम देखल ही सुंदरेक देशे, सुंदरेक अद्भुत रूप। एक ऐसा सुंदर देश और सुंदर अद्भुत रूप को देखा है। कैसा देखा है सो बता रहे, देखिए इंद्रासने का आसन जहाँ ताड़ ऐसन ठूठ। हम ऐसे सुंदर जगह को, देश को और स्थान को देखे हैं जहाँ पर इंद्रासन भी छोटा पड़ जा रहा है, ताड़ के जैसा ठूठ दिखाई दे रहा है। हम उससे भी अधिक क्या है, इंद्रासन से भी अधिक अच्छे जगह को, अद्भुत छटा को देखे हैं।
सदा नतुन फागुन जहाँ रसिक कोकिल कूके, लो राखें एक टक क्यों हमरा डाके। बोलता है सदा नया फागुन के हवा में जहाँ मधुर आवाज में कोकिला कोयल गूंज रहा है, कूक रहा है, लोराए राखें के एक टक क्यों हमरा डाके। आंसू भरी आंखों से कोई हमको एक बार पुकार रहा है, अनुरोध कर रहा है। एक बार और आप लोग इसको देख लें कि हम सुनल ही शून्य डाक, हम सुनल ही शून्य डाक केहू हमरा डाके, आर ना रहबो घरे कुम्हार चकाक चाके। कौन बिरहनी के आकुल वाणी अंतर विकल करे, हम देखल ही शून्य देशे सुंदरे अद्भुत रूप, इंद्रासने कासन जहाँ ताड़ ऐसन ठूठ। सदा नतुन फागुन जहाँ रसिक कोकिल कूके, लोराए लाखी एक टक केहू हमरा डाके। इसमें आया हुआ शब्द कुछ जैसे लोराइल यानी आँखों, आँख आंसू से भरा हुआ आँख, वह बोलता है लोराइल आँख। एक टक यानी एक नज़र से, एक बार यानी टकटकी निगाह से हमको कोई डाके यानी आवाज़ लगा रहा है, बुला रहा है, देख रहा है। इंद्रासने का आसन, इंद्रासन तो समझ ही रहे हैं, अद्भुत छटा का व्याख्यान कर रहा है इसमें। बिरहनी का आकुल वाणी, आकुल यानी व्याकुल वाणी, आवाज़ तो जान रहे हैं, अंतर विकल करे यानी हमको अंदर से घबराहट पैदा हो रहा है, व्याकुलता महसूस हो रहा है। शून्य का यानी शून्यता से, अनंत से, कोई अंदर आत्मा से डाकना माने आवाज़ लगाने का बात कर रहा है। तो चलिए अब हम कुछ इसके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन को देख लें। अगर इसको एकदम शॉर्ट में इसके भावार्थ को हम जानना चाहें तो कुछ इस तरह से भी जान सकते हैं कि कवि इस कविता में छायावादी कवि की तरह शून्य यानी ईश्वर की पुकार सुन रहा है। उस पुकार में एक अलौकिक सुख के संसार की कल्पना की गई है जो ही सुन पा रहा है उसमें। तो बोलता है कि सदा नतुन फागुन जहाँ, सदा नतुन फागुन जहाँ रौसिक कोकिल कूके, लोलायल आँखें एक टक क्यों हमरा डाके। ये पंक्ति जो है किस कविता में शामिल किया गया है? तो मीठा फागुन हवा के बासे, हम सुनल ही शून्य डाक, रूपे का के जरल प्राण, और इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा हम सुनल ही शून्य डाक, वही चीज़ इसमें दिखा रहा है, यानी हम सुनल ही शून्य डाक से। हम सुनल ही शून्य डाक यानी हम सुनल ही शून्य डाक कविता जो है के लिखवैया कौन है, यानी कौन लिखे हैं इसको? वासुदेव महतो, गजाधर महतो, विनोद कुमार, तो नहीं, इसके लेखक श्रीनिवास भानुरी जी हैं। दोस्तों आपको बताते चलें कि Study4Goals में फ्री डेली क्विज टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध कराया जा रहा है, जिसमें झारखंड जनरल साइंस, कंप्यूटर और जनरल जीके का क्विज प्राप्त डेली यानी नौ बजे शाम में शुरू किया जाता है। आपको बताते चलें कि खोरठा भाषा पाठ्यक्रम से सभी लेखकों का संक्षिप्त परिचय रंजीत सर के द्वारा तैयार करके इस चैनल पर उपलब्ध करा दिया गया है, जहां आप देख सकते हैं जा करके। Study4Goals का ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं।
आपको 50 फुल लेंथ टेस्ट जो है और टॉपिक वाइज सिलेक्शन टेस्ट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मात्र 199 रुपये में उपलब्ध कराया जा रहा है। खोरठा विषय से Study4Goals पर देखते रहें और इन चीज़ों का लाभ उठाते रहें। तब तक के लिए आप सबों को धन्यवाद।